नमो नमाहा श्री सहजानन्दाय नीलकंठायच नमो नमाहा श्री गुरु चरण कमले भ्यो नमो नमाहा बोलो श्री स्वामी नारायन भगवाननी श्री हरे कृष्ण महाराजनी श्री घनस्या महाराजनी बदा भक्तोंने जै श्री स्वामी नारायन हरी चरित्रा मुरुत सागर पूरु बीजु तरंग अग्यारमो आजे आपने स्रवन करीशू आतरंग मा स्री हरिय गंगाजने प्रसन्न करी रद्वार पधारिया आकथानू निरूपनाव से ज्यों ज्यों सुनत बातन रिप त्यों त्यों होत आनन्न हरी चरित्र अनूप महा कहत मुक्त सुखकंद श्री हरी ना चरित्रोंने उत्तम राजा जेम जेम सांभले जे तेम तेम तेना रदैमा घणो आनन्द थाए जे अने सदगुरु स्री मुक्तानंद स्वामी सुखना मूल भूत ते महा अनूपम चरित्रोंने कहे जे मुक्तानंद स्वामी जेवा महान सदगुरु संत होई दादा खाचर जनू नामजतु उत्तम स्रेष्ठ भक्त आवा स्रेष्ठ सुरता होई अने वात केनी थती होई सर्वो परी भगवान स्रीहरी ना अमुरूत समान महान चरित्रोंने त्या केवो आनन्द होई जादा आ तमे बदा दरोज आवो छोने अमने एतली वदो आनन्द थाई छिन तमने आम सामे बेठेला जोही ने एतली वात तो चोक्कस के आ कथा गमे छे बताने तो जा मावी सके न हमार अरिसबाई सवारे पनावे ने सांजे पनावे भगवान में जीवन करी ना क्यों सवारे आवे 10 ग्यार बार वागे घरे पहुचे पाचा सांजे पाचा आजर अड़ो अड़ो अड़त्तो मंदिर मा था ही जैश रहे अरिसबाई अवे 15 टका मा वी गया अवे 17 टका 25 टका पने अत्ती आनंद छे हुपण जर्या चरित्रो वाजतो हो विचारो त्यारेम लागे बोलवा जेवा होई तो भगवानना चरित्रो सांभलवा जेवा होई तो भगवानना चरित्रो गावा जेवा होई तो भगवानना चरित्रो इतला माटे इमा मात्र सूख सूख अने सूख़ज छे पिखुदा दे मन्तव याइपूने जेतला भगवान महान छे एतला ज भगवानना चरित्रों महान छे आ सागर्नी कथामा आगल आपने सांबलू एमा सूख छे भगवाननी मुर्तिमा नख्थी सिखा सुधी कोई जिग्याई दुख न थी एवी जरीते भगवानना चरित्रमा कोई जिग्याई दुख न थी आपने जे कथा सांभलिये छिए ए भगवानना वनवीचरणनी कथा छिए पुझ्य गुरुजी वड़तालमा जर्या कथा करता हता महराजना वनवीचरणनी सदगुरु स्पुरुती महत्सव बेमा आ वनवीचरणनी कथा करता करता गुरुजी रडी पड़े तोस्वों आपनेम थे चरित्रोथी दुख थाई छे नई ए आसूपन आनंदना होई छे जे मिराना आसूँ हता जे नरसी मेताना आसूँ हता जोगी स्वामीनू जीवन डिवीडी बव उपलब्ध छे ओनलाइन पन छे एमा एक प्रसंग में जोयो छे गणी वारे प्रसंग मारा रदैमा मन्याम सहज़ फूरी आवे एमा मधवपरी स्वामी कथा करे छे अने पुझ्य जोगी स्वामीने कईक महरादनी वाद करवा माटे प्रवचन माटे आई पूझे जोगी स्वामी चालू कथाना प्रसंग मा निलकंठ वर्नेनी वाद करता करता ज्या निलकंठ वर्णिनी वाद आवे अने स्वामी एवा रडे छे बालक नी ज्यम बोली नथी सकता पन दुनियाना आसू अन्या भगवान नी कथा सांभलता के बोलता पड़नारा आसू एमा फेर छे इतला माटे आवनवीचरण ने कथा भगवान श्रीहरिये पोताना भगतोंने सुख आपवाने माटे पोतानी माथे दूख लिदू उगाडा पगे चालिया उगाडा सरीरे हिमालई मा फरिया साथ साथ वर्ष सुधी कठोर तपस चरिया करी कोना माटे पोताना भगतोंने सुखी करवा माटे एक एक तिर्थमा गया अधर्मनो नास करियो एक एक तिर्थमा रहेला संत अने भगतेने सुख आपवा देवा दूष्ट जनने दंड एजकारण प्रभुये प्रुथविये धर्यो छेपंड प्रुमेव सान्त आत्मा होई बस्सो वरस थे आ संप्रदयना अनुभव माँ छे आ सत्संगना संतोये हरी भगतोये पुरुसोये बेहनोये अनुभवेलू छे चार वरस पेला आपड़ा गुरुजी ये बद्धा संतो ने नियम आय पाता त्यारे में बद्धा संतो रोजेनो पाठ करता ए पाँच प्रक्रणनू नामच्य सान्ती पाठ अन्यमा बीजी कई वात नथी? सान्ती नी कोई वात अद नथी ए समय मा गुरुजी ये बद्धाने नियम आपएला अजजार वर इभक्तमने प्रस्न पुछे क्या आनू नाम सान्ती पाठ केम पेड़ू? एनो जवाब अमारी पासे नथी लेखित जवाब नथी अनू भवात्मक जवाब छे पाठ करोन सान्ती न था रिटन दुकान मा लख्यो ओए ने? दुकान मा लख्यो ओए के फाइदो न था तो पाठ कमाशा वापिझे जजो 20 दिवस दवा पिधी 21 दिवस आए वो केलो तमारी दवा लाव मारा पाईशा केम तमें लग्यू छेने फाईदो न थाए तो दवा न पाईशा पाछा लेज़े जो पेलाई के दुख साई फाईदो न थाई तो ने मने तो फाईदो थाई क्यो ने आमा क्या में लग्यू तनेक मने कोक ने फाईदो थो ओचो ये जगत जेव वचन न थी आतो माहराज नी लिला ना अनुभवज संतोय करिया नंद संतोय येमने अनुभविन लख्यू के भक्त चिंतामने ये तो चिंतामनी छे येनो कोई भाग न्यून न कही सकाई पन तेम चताएना पांच प्रक्रण सांती पाठ जिमा महराज ना चरित्रो वनवीचरण ना छे एमा जे सांती एमा जे सितलता एमा जे भक्तना रदेमा अत्यंत आनंद उपजे छे सहज कारण के एवु कहवाए छे एराने तोडवा माते हिरोत जोईए कार्टाथीज काटो निकले इंटकम कले नेवा हिरा थीज हिरोत तुटे एवी रिते भगवानना दुखना चरित्रो नी कथा जारे जीव सांभले छे ने तेरे जीवना गम्मेवा दुख होए तो पने कसू नती कसू नती यह उखाए ने अन्य एक कस्टेमने सहन करू आपने सुख आपवा माते यमनी कुरुपाथी आपने आटला सुखी छी अत्यारे आजे ज भिखुदादा वाद करता था किस्वामी देश माहतो मारी केवी स्थिती हती आजे माहरादनी कुरुपाथी क्या ची आमे वाद करी देश एतले माहरादना चरीत्र एतला मधूर एतला अनूपम और एतला दिव्य छे मुक्तानंद स्वामी वाद करे छे वरनिवेश स्रीहरी बरेलिथी चालिया वच्चे एक मोटू सहेर आवियो त्यां थी आगल चालिया रस्तामा एक मोटू वन आवियो तेनी सोभा कही नथी जाती अनेक प्रकारना व्रुक्षो गणा उचा अकास सुधी हता तेना उपर जात जातना अपार फ़ल आविया हता ते वनमा किटलाक सिद्धो तप करता हता नारद जीये बचपण मा जात तप करियो हतु तेज आ अनुपम वन हतु तेने देखीने स्रीहरी खुबज खुस थया विविद प्रकारना पहाडू अनेक जातना फ़ल फुलोती सोभता हता अने जात जातना पंखियो विविद प्रकारनो अवाज करी रहिया हता अनेक जातिना पशुओ पंटेवन मा सोभता हता कोई पंजातना पशुओ मा परस्पर वहर भाव नहतो बद्धाज एक साथे विचरण करता हता नारद जीये ज्या तप करियो ए पवित्र आवन्नो प्रदेश छे ज्या पशुओ पंट एविस्थिती पामेला हता के जे माथी वेर भाव निकली गयो हतो क्यार्यक आपन नेम्थाए मानस माथी आतलूद निकली जाई मानस माथी वेर भाव जो निकली जाई तो नथिलाक तू मानस पन महान बनी जाई महरज अत्यंत राजी थया नारद जीनी कथा आपना सास्त्रुमा वरणन करियो छे बवसरस नारद जी एक विधवास्त्री अने काम करवावाली स्त्री बाई दासी हती कलावती एनू नाम हतू एक कलावती नामनी स्त्री एना पुत्र फूर्व जन्मनी कथा ए मालिक ने त्यां संतो पधार्या आशे संतो ने फुलवाडी मा उतारो आएपो फुलवाडी नू काम करना रादासी स्त्री एने जवाबदारी स्वोपी कि साधु महात्मा छे थोड़ू ध्यान राग जो कि जो ये लावी आप जो श्त्री तो एना काम मा होई जवाबदारी जाजी हती विधवास्त्री हती गरनू काम करवानू बाहरनू काम करवानू नानो बालक इने संतो नी स्यवा मा मुख्यो ए बलतो जलतो आतमा संत सरो वर जाई सत संग नी लहेर मा तरत टाड हो थाई एक नानो बालक पितानु छत्र इने गुमाईवू छे पितानो प्रेम केवो होई एने जोयो नथी जान्यो नथी ए बालक इने साधू मेल्या अने साधू मा तो केवू है ए दया रही छे जेना उरमा कोई साचा संद एनो प्रेम कोई जाने होई माने होई ने जीवन भर ना भूली सके मने याद छेट लेकाओ आपड़ा डोक्तर योगेश भै राण पर या बहुँ सारा डोक्तर छे त्यार अमेरिका मा छे आ योगेश भै राण पर या एक वरस के बे वरस आज थी वरसों पेला कदा आज हूं भूलतों नहों तो 25 वरस करता पन वधारे वरस नी पेलानी आ वाद छे 25 वर्ष करता पन वधारे वर्ष पेलानी वाद एक संतनो प्रेम केवो होई एवा संत सहुना सगारे पर उपकारे पूरा छे एजना दिल मा नहीं कोई दगारे सत्यवात मा सुरा छे एवा संत सहुना तमारे दुनिया मा कोग सगा होई एमा पाचा कोई को वाला होई यटले वधारे सगा होई साधु मा यू न थी एवा संत सहुना सगारे पाचा के वाचे पर उपकारे पूरा छे जगत मा तो सगो एटलो मोटो आपे दगो एवु नहीं एजना दिल मा नहीं कोई दगारे सत्यवात मा सुरा छे योगेस भाई राणपरिया यमना बापुजी भगवान दादा यमना बेदिवस पेला योगेस भाई ना भाई कांती भाई राणपरिया आएवाताईया अखो परिवार बहु सारा सत्संगी छे यमना बापुजी पन खुब सारा भग्त छे योगेस भाई ने आम तो मूल छेक बहु दूर रे इचे पन विद्यानगर मा सारु यन विद्यानु क्षेत्र जानी पन बनवा मुक्ये तो संस्कार पन आववाजोय दिक्रामा संस्कारी कुटूम एतले छात्रा लए विद्यानगर नुगुरुजी चलावे त्या मुक्या एक वरस के बे वरस गुरुजी साथे रेवा मलुएमने फक्त एक वरस के बे वरस नानी उम्मर होई काची बुद्धी होई चंचल सभाव होई बालक नोतो पन ए उम्मर मा गुरुजी एने जे साच्वा छे बिमार थे याईनू माथुदाबी दे एक एक वातेनू ध्यान राखे नानाम नानी वात एकनू नहीं बद्धानू ये विरिते ये वातो आपड़ा केटला बदा भक्तो छे के नेडा वाला संजयी बगत जे छे ये पन गुरुजी ने आरिते कोंटेक मा आवेला त्यार थी नानी उमर मा एक संत येनो प्रेमेने जोयेलो योगेस भाई पची तो एक बेवर्ज भणिन पची तो आगल भणवा गच्चता रहिया पची तो मेरी कायवान पची डोक्टर थया अईया डोक्टर थया पची पणियाना मनमा सतत गुंजया करे मारे एक वार केवा सारा साधु होता केटला निर्मल संत हता केटला निर्दोस साधु होता केटला निस्वार्थ संत हता एना रदेमा सतत येक जिनता इंडियायवा प्येस्चल वड़ताल गया कोई खोटा सर ना के कखंश्याम समय नाम के एटले घणा बदा सत्संग मा होई यवा नाम पन मेल्या येमने अनु भोपन जुदा जुदा थया पड़ मन मा एक लगनी के मारे मलवू छे सोत्ता सोत्ता गुरूजी ने मल्या आज ए आपने जानिये छिये कें यह आपड़ा लोयाधाम परिवार मा आयक परिवार येन द्वराबिजा केकला परिवार मा सत्संग पोच्यों पन पाया मा सुच्छे एक साधुनो निर्मल प्रेम एक नानो बालक पितानो छत्र गुमायवुँचे मा विदवा छे मानी माथे एकलो मोटो भार छे बालक मा पासे रड़ी पन नथी सकतो मानो भार जोईने ए बालक ने संतनी सीतल छाया मली अरे संत तारे सीले छाया रे लागी जाय सवने माया रे अरे संत तारे सीले छाया रे साधुनो अधभूत प्रेम निस्वार्त प्रेम होईने जेना दिलमा नहीं कोई दगारे येना दिलमा कोई दगो न होई सत्य वातमा सुरा छे कड़वी वात पन कई सके अने साधुनी कड़वी वात पन केवाईने मानो मार पन दिकराने मिठो लागे साधु ये मा छे आपने मदर्ष्डिय वात करी दिने भगवाने पिता छे, संत ए मा छे, मा दिकराने मारेने, पची मा पोते रडे, साधुनी वस्तुत जुदी छे, संत साचा जेने मली गया, केवा एछेने, पची दुधना दाजेला एछासे फुकी ने पिवे एनी आपने वात नथी करता, पण जेने सारा संत, साचा संत मल्या इतिहास मा नजर करो आ काठमंडू सहर नेपाड़नु जेने वसायवू प्रुत्वी नायन सहा नामना राजा साधुनी कृपा थी इतिहास जो तमे बिरलाजी बिरलाजी नो आखु कुटूं गंश्यम दास बिरला साधुना असिर्वाद इतिहास आखा मा नजर नाखो मुत्तों अमेरिका इवापची विदेशना पुस्तोगोपन मारे घणा वाचवाना थया सेन जेविय क्रिस्चन दर्ममात मे जो कяла काया संत अमुक संत रांसीस पोताना कपड उतारिन आपि दे कपड़ा पोताना पेरला उतारिन आपि सकए आवा दयालू आवा परोपकारी स एक बयिवार्वा भाग्या साली संत चेना प्रत्याप्या प्रुत्वी स्थिर थय 컬러 भाड़क नानो बालक बिजुतो समझाई न समझाई पन एटलू समझाणू का साचा छे केसे आसंत तो बहु सारा रे खरा कल्यान ना करनारा रे एटलो जगुण कोई ग्रेसे रे तेतो ब्रह्म मोले वासलेसे रे आतलो जगुण बस आसाधू कितला सारा छे केतला सारा, केतला निर्मल, केतला निर्दोस भाव थयो साधू तो चलता भला, नदी तो बहती भली अने आबो अगुरू छे आ साथूनु जीवन छे न इनी वाद पची करिया आपड़े नारज्जी ने हमजीली नकर पची नारज्जी ने समझे संतोमा हेत थयो, साधू तो निकली गया बेचार दिवस पची पना आ बालकने एकलो बदो संतोमा लगाव साधूने याद करा करे, मानी पासे रेडा करे मापण सुझ जवाब आपए, एनी पासे कई जवाब हतो नही एवा मा थोड़ा दिवस थाई अने सरपनो डंख थवाने कारणे मानू मृत्यू थाई एक दुख हतू, एनी उपर बिजू दुख हाईवू केवाई छेने दाजयो निना उपर पची डाम दो केव लागे? घाव आगयो निना उपर मिठू नाखो केव लागे? दुबलाने बे दुकाल आविस्थिती थाई पन ए बालक खबर पड़ी मातो मरी गई अवे ने एकक जासरो हतो पेला साधू जो मली जाई ने चत्र मने मले, साधू ने सोधता सोधता याद करता करता, ए बालक पन भटकी ने येने संत नुके ठेकाणू नाना बालक ने क्या मले येटलो रडी-रडी येने पन देहत छोड़ो साधूमा हेत साधूमा दिव्य भाव परिणाम एव बीजा जनमेनो जनमत हयो पन जनमतानी साथ्यनारदीमा ग्नान भगवाननू ग्नान अनंत जनमो पछी मानसने जे न मले अनेक जनमसंसी दस ततो याती पराम गतीम सास्तरयम कहे छे जनमो जनमनी साथना पछी जे न मले ये साधूमा हेत थवा थी साधूनो राजीपू मलवा थी येने मली गयु भगवान प्रत्यनो प्रेम जाग्यो भगवान ने राजी करवानू तान जाग्यो जयू साधू नथी मला येने भगवान पन मला छेने तो पन नथी मला बरोबर रावण ने मला ताने रावण ने सामे सामे मला बोलो तो ये मारी नाखवान इच्छा थे क्यम येने समझावनार कोई पेला नोतू मलो अने विबी संड ने मली गया बेई भाय ज़ता बनने लंकाना रहवासी ज़ता नारद जिने संत मल्या संतों मा भाव थयो संतों नी कृपा थय परिणा में ए नारद विजाजन में तपस्चरिया करे ए आतपस्चरिया निवाद जाड पाड उचा छेय पार रे जानू अड्या आकास मोजार रे ए साम सामी साखा संकलानी रे एक बीजा मा घानी घोचानी रे एवू घाटू छेवा नवी सामरे जेमा नपडे रात दीनी गामरे जाड एकला बदा उचा एका बीजा साथेवा घुचवाई गया छे के नीचे चालनार ने खबर न पड़े क्या कासमा सुरिय छे सुरियनी किरण प्रुच्विने अड़ी न सके आउ गनगोर जंगल वर्सोती जां सिद्धो भगवानने राजी करवा त पस्चरिया करे छे सहज छे आवी पवित्र भूमी होई आवी पवित्र भूमी होई दादा अने त्या कोई पसू जाई तो येना रदैंमा पण कहिक तो सपंधन अडे के नाड़े कहिंक अडे के नाडे आसित बगद तम्या मा लोया धम मा बेशो क्यों लागे क्यों लागे अरे तमारी वाद छोड़ो ने अमारीच कई दो अम्या विच्रन मा जहिए ने कोईने तिया धून करता होई गानारा एज स्रीजी स्वमी होई अम्या सामभल नारा होई मंजिरा तबला साउंड सिस्टम बधू होई हाँ भाव थाई पन अईया प्यूडा गंचया माराणा दर्शन करता होई स्रीजी स्वमी धून गवरावता होई अने आपने करतालेन बेठा होईना माराणी सामे जे रदै माथी स्पंदन उठता होईने रदै माथी जे भाव प्रगड थतो होईने जे तनमहिता मुर्तिमा थती होईने कईक जुदी होई आपनो पोतान अनुभव चे अने दुनिया मा अनुभव थी मोटू कोई सास्त्र छेद ने नारज्जी नी तपोभूमे छे आ वनमा भगवान स्रीहरी पधारिया छे अंतरिया में स्रीहरी जानी कि आतो नारज्जी नी तपोभूमे छे खुब राजी थया पचि नारज्जी ये तिया तप करिव भगवाने ने प्रत्यक्स मल्या अने भगवाने पोताना मन तरीके अखंड पोतानी साथेरा क्या भगवानना मानस पुत्र भगवानना अवतार नारजी त्यार्थी कहवाया एक दासीनो दिकरो भगवानना अवतार बनी जाई दासीनो पुत्र भगवाननु मन बनी जाई आ साधूनो प्रताव साधु मले तो सुन थाई भगवान मली जाये ने काण के संतनों कामज ये छे ने प्रभुपद प्रगट करावत प्रेते भरम मिटावत भारे परम क्रिपालू सकल जिवन पर हरिसमा सब दुख हारे जगत माही संत परमहीत कारे संत मले तिने भगवान मले मलेने मलेज एसाचे सदगुरू मुक्तानन्द स्वामीनी पंक्ति हाँ पंचरत्न नामनो ग्रंथ स्वामीनो मन्याक पंक्ति एटली बधी गमे दस बार वरस पेला अमेरिका मा बोवा पंक्ति उपर कथा करी थी पची करी न थी क्यारे करी सो एसाचे सदगुरू सेवो भाई जो देवत हरी प्रगट बताई मुक्तानन्द स्वामीना एक किर्तन माने बेक किर्तन माने स्वामीना स्यकडो पदो मा स्यम सब्द मले साचे सदगुरू सेवो भाई खोटा मली जाई छेने भुख्या थेला वाचडाने आखलाव मली जाई छेने माफ कर जो मने कोई अमारी नातवडाय माफ करे आ तकलिफ त्यां छे जो के बेईनो वाक होई छे एक पक्सने क्यारे दंड न देवो जोई केवाई छेने जियां लालचू मानसों होई त्यां दुतारा भुखे न मरे कई खोटी लालच मानस ने लागे त्यारे दुतारा भावता होई ने एकले तो गुणात्यानंद स्वामी बोल्या एकले गुणात्यानंद स्वामी बोल्या स्वामी के गायो भेसो बकरा वाडामा पुराई सिह के वाग क्यारे वाडामा पुराई नई एम स्वामी के साचो मुमुक्सु क्यारे पन खोटाने विशे फसाई नई अंदर सत्य पेडू छे ने अंदर का एक सत्य मेलवानी जिगनासा छे ने गम्मेवी जाड माथी निकली जाई फसाई छे गुनेगार एक पक्स न थी दोनों गुनेगार जहर खा बेठे हम उसे ओहमे दोनों भुला बेठे बेईनों कैक वाग होई छे साचा संद आपनने मले एने सेवीलो एनों समागम करीलो पस्वो माथी वेर वुरुत्ती निकली गई अन्या वेर वुरुत्ती निकलवी सेल्ली वाद छे सेल्ली वाद छे मानस माथी वेर वुरुत्ती निकली जाई तो सुन थाई जाई काम थाई जाई ने बस आनुद नाम चे राग नेद्वेस साधुना लक्षण मा गणा बदा लक्षणों लख्या पड़े मा एक साधुनु मुख्य जे लक्षण गणाई छे गिताजी मा श्रिमत भागवत मा स्रिमत सत्चंगी जीवन मा अरे वचनामृत मा पड़ महराजी वात करी बद्धा सास्त्रों ने आपने लईए समह सत्रों च मित्रेच तथा माना अप मान यहो मान ने अपमान जेने समान लागे सत्रों ने मित्र जेने समान लागे दुस्मन जेने कडवो न लागे मित्र जेने मिठो न लागे आ साधु दुस्मन जेने कडवो नलागे औने मित्र जेने मिठो नलागे आग द्विशनी भुमिकाज मानस ने मारे छे येनूज नाम संसार छे येनूज नाम आ संसार नुँ चक्र छे एक जग्याए राग एकले आशक्ती थाई छे एतले येने मेलवी लेवानी पढ़ावी लेवानी पोत्तानों करीलेवानी अधिकार जमावानी भाँ ना जागे छे एना माटे मानस वलखा मारे तो बिजी बाजू दवैस जनमे में छे तिया अहंकार नी आती पडे छे एक बाजु राग छे त्या अहम और द्वेशना मुलमा में नापडितिन करू केम मुलमा सूँछे अहंकार छे बत्ता वीदव मुलमा सूँछे अभिमान छे अहंकार छे हवे बिजीवार आवेने त्यार छोड़ू ने मुलमा सूँछे द्वेशना मुलमा अहम छे अने रागना मुलमा आसक्ती छे आसक्तीनू चालक बढ़ स्त्री छे कोई टुकमा इवी व्यक्ती छे अने अहंकार नू चालक बढ़ मुट्टे भागे पैस आयतले वस्तू छे वस्तु अने व्यक्ति स्त्री अने धन अहम अने आसक्ति राग अने द्वेश आनूज नाम संसार यहां कोई आ रहा है यहां कोई जा रहा है साइद उसी का नाम दुनिया यहां कोई हस रहा है तो यहां कोई रो रहा है साइद उसी का नाम संसार एनुज नाम दुनिया एनुज नाम जगत हसे छे पोताने गमती वस्तु मले तो राजी रडे छे पोतान न गमती वस्तु मले तो कुराजी आतलुच्छे न दादा दुख माई हस्ता अवडी जाई ये क्यारे येने रडवानु वारो आवे खरो और ये रडे तो ये मिठु रडे हा वेर वृत्ति पन तियां पिगली गई आती। आग कथा बहुँ समझवा जिवी जे। वारे वारे कईू ने। बहुँ सांबली कथा। आवे तो सम्झीने के कथा सांबली है। साधू जिया रेता होई ने। तिया मानस आवे ने। तो पसु जेवो होए ने, तो पन एनी वेर वृत्ती, एनु द्वेश, एनो कातील स्वभाव, त्या कोमल थाई जाई जाई जे, आ साचा संतनो प्रभाव चे, साचो समागम करे नो प्रभाव चे, कथा माथी हारी हारी वस्तु लखो दादा, बौँ जाजी न लखो, एमा जती रही जे, जो त्रण दिवस, त्रण चार दिवस पेला आपने वाद, सुक्रवार नी कथा माज वाद करी तीने, केटली सरस वाद आवी ती, महरादना प्रसादीना सब्दो जेटलो भाव होई, एटलो जेने योग थाई, और इस बाई यादावी गिन वाद, आई गि जोग था, एटलो एने निश्चे ये थाई, और जेटलो निश्चे ये थाई, एटलो जीवसुख्यो थाई, केवी वाद स्पष्ट छे, दिवा जेवी, मैथेमेटिक्स चे, बे अने बे चारत थाई, अमेरिका मा के इंडिया मा जापान के जर्मनी मा चारत थी वधार था जेटलो भाव, जेटली रूची छे, एटलो जीवसुख्यो एटलो समागम थाई, हजार मानस बेठा होई, एक टका भाव छे, तिवा, दसक लाक्स कथा आकी पारण साम्बले, तो येने समागम केटलो के रोके वाई, एक टको, तो येने निश्चे पन केटलो थावानो, अनि सुख्यो पन केटलो थावानो, थाई यू सिद्धू मेथेमेटिक्स, पारण साम्बली 10,000 मानसोई, पारण कथा साम्बली 10,000,000 मानसोई, बेठा का वाड़ा तो बेठा का, आ कथा केकली नारज्जी जेवा संत जियां तप करे छे, बदरिकास्रमनी कथा सत्संगे ज पिवेचे, आवी कथा लखी, सिह अने हरण एक साथे पाणी पिवेचे, आजनो मानस, मानस मानस जोडे बेशी नथी सकता, बोलो, नथी बेशी सकता, मंदिर मा भेगा नथी थाई सकता, ए मंदिर मा पग न मुकू, अरे स्रीजी महारज वक्ते, दुरुला भराम अने एना मित्र हता, बेचर भट, म्यम्दा वादना, एक भट जी भुदेव ब्राम्मन हता, जनानी हता, और दुरुला भराम बो पईशा वाला हता, आप प्रोब्लेम बेच जिगे थाई छे, का वधार पडती बुद्धी चाले त्याँ प्रोब्लेम, अने का वधार पडता पईश आवे त्याँ प्रोब्लेम, त्यी जो प्रोब्लेम छेद ने, पन तो पन बेचर भट अने दुरुला भराम, बेचर भट ना योग्ये करिन दुरुला भरामने सत्संग थयो, भगवान स्वामियान ओडखाया, बनने एवा मित्र एका बिजा वगर चाले नहीं, एका बिज एम खोटी करे निवाहता, एले पोटे दुरुला भरामने अपमान जेवु लाग्यो, अने एम थयो, अवे बतावी दवाने, बिखारी, उने रोटला आपुने खायी छे, अने मारू हमबलतो नथी, आवी आटी पड़ी, मंदिर मा आवानू, पर मंदिर मा आवता पेला ब और पिखो दादा, कोई लाब खरो? आक आ वुरुत्त्य छोडवानी वाथ आपड़े कहीछे ने प्रोषती बदली सकीएछे आपड़े आपड़े सुकरीएचे प्रोषती बदली एची तेम एक घरे होत तो कही ovlom करता होत यह जिगे यह मंदिर है तो प्रोषती बदलाए गए है अवे कथा सांबलवानी प्रवृत्ती थे, अग कथा सांबले चे बधा बगतो, ये आठ वागया पेला, साथ वागया पेला, बिजु के काम करता आसे, नोकरी करता आसे, ड्राइविंग करता आसे, जोब करता आसे, अवे तेरे कथा सांब, अपने प्रवृत्ती बदली ये वुरुत्ती नथी बदली सकता जारे मानस नी वुरुत्ती बदलावानी सरुवात थाई ने जह दिव से जह दिव से मानस नी वुरुत्ती बदलावानी सरुवात थाई तेर दिव से आपने साधुनों समागम केरो केवाई पसुओ जो वेर वृत्ती छोड़ी सकता होए तो साधुना युग मावेलो पूरुस क्यो थही जै क्यो थही जै साधु जेव थही जै अनि दाखला आपी दो चालो आपड़ा संजेई भगत सिकागवळ आस्मुख भगत येना मोठे तमें क्यारक वाच शांबल जो पूछी ले जो के गुरुसी मेला ये पेला तमारा जीवन केवा हता अत्यारे तमारा जीवन केवा जे केतला भगतों इंडियाना साधह कथा बहुँ सांबले चे येतले केवानु मन थाई क्या कथा सांभल नारा वधारे छे पण कथा ने पोताना जिवन मां समझीने उत्तार नारा तो बोव ओचा छे ओचा एकले गणाज ओचा एम कई सकाई प्रावरुत्ती बदली नाखिया पड़े पेला बिजु के काम करता ता वे कथा हांभलवानू सरू कर दीदो पेला कथा हांभला वगर व्याथा करता ता वे कथा हांभलीन व्याथा करे त्यमाल तो यच्छे पेला सिधे सिधी धमा आमारा आसित भगत बहुँ सरस्के एक भगत कथा हांभले कथा हांभलेन पचे आसित बहुत ने दरोज के काका कथा हमबलवानी कथा याद राखवानी आसित भुद कर्था वदार याद राखे पन कोना माटे याद राखवानी काकानू मुडूसी विलेवा माटे स्वाम्याज सुम वाद करेती राग द्वेश्ती पर्थवानी वाद करेती जतू करवानी वाद करीती भूलता शिखवानी वाद करीती काकानू मुडू सिवाई जे आ कथा उन करू छू मारा माटे तमे सांबलो छो तमारा माटे एम मानीना कथा लखिये तमे तो बदा लखो छो बद्धा जो बगतो एक एक बब्ब्बे वात पन लखता जाई ने पसुओ माथी वेरभाव निकली गयो खुब सुन्दरा कथा छे महरात त्यां पधार्या खुबज राजी थया हरी चलित्रा मुरू सागर ग्रंत माजी आगल लखे छे मुनी वरो ज्यारे ध्यान करवा बेशता त्यारे त्ये पसुओ त्यमनी पासे बेशता पसु सुधरी गया त्ये पसुओनू वर्तन पण मुनी यो ना जेवू थायो हतु आम तो चलो नथी करी वाज जवादो ने पड़त्यार यो उद छे पसुओ हवे सुधरता जाई छे औने मानसो हवे बगडता जाई छे माजा मुकी दिदी छे आखी दुनिया माने छे आवाद तो दुनियाना सुधारको दुरियाना चिंतको दुनियाना राजपूरुसो बद्धा जावात करे छे ते वनमा महा भयंकर सिहों पन रहता हता ते सिहों पन मुनिवरोज्या ध्यानमा बेठा होई त्यां अविने पासे बेशता ते आश्रमनों प्रतापज एवो हतो के कोई ने पन कोई प्राणी संतापता नहीं पीड़ता नहीं दया धर्म को मूल है पाप मूल अभिमान तूलसी दयान छांडिये जबलग घट में प्राण केवी सरस्वाद चे पसोये वेर उरुती छोड़ी दी थी संतो भजन करे त्यां बाजुमा बेसिन भजन करवाला गया ते वनमा जे सिद्धो रहता आता ते स्रीहरी ने देखता आज दोडी दोडी ने चरणों मा पड़िया तेमना मनमा घणोज आनंद उत्सव थयो श्रीहरी ते सिद्धो नी पांसे बेठा तेमना दर्शन करीने तेव आनंद उल्लास पामिया फळ फूल आदी श्रीहरी ने जमाडीने तेव आनंद पामिया त्यां परवतमा अपार गुफाओ हती तेमा बेसिने मुनियों ध्यान करता हता श्रीहरी ते वनमा दस दिवस रहया औने मुनियोंना मनोरत पूर्ण करिया ते वनवासी मुनियों जयरे अतिसे राजी थया ते पछी श्रीहरी त्यां थी चालता थया बहादुर्पूर नामे सहरमा आविया त्या एक दिवस रहिया पूर्वासियोंने दर्शंदिधा औने तेमना अन्न जळ स्विकारिया त्यां थी स्रीहरी तेज मारगे आगल चालिया औने गंगाने किनारे पहुचिया गंगाने पोताना चर्णो थेई पवित्र थेली जानीने तेना उपर रदेमा घणू हेत थयू अने तेना दोसोंने दूर करवाने माटे ते गंगामा नाहिया गंगाने जोय महराज राजी थया कानके नदी छे पणि भगवानना भक्त ना स्वरुपमा छे तूलसीनु जाड ए जाड छे पणि भगवानना भक्त नु प्रतीक छे कोई भगवाननी वी लिला जाड रूपमा तुलसी ए भक्त छे नदी रूपमा गंगा ए भक्त छे पसू रूपमा गाई ए भक्त छे भगवाननी हसे कैक लिला पोताना उपर स्रीहरी ने गणु हेत छे ते देखीने गंगा स्रीहरी नी पासे आवी विनंतीकरी ने बोली प्रगट या गंगा जी कारण के आपड़े तो जानी एच्छी आपड़ा सास्त्रों नी कथावत छे ज के गंगा तो प्रगट छे अवे कई दवचालो ने एक समझ ये पन वाद पूरी करिया ने गंगा जीनी कथा आम तो आपड़ा सास्त्रों मा प्रसिद्ध छे गंगा ना घणा बधा नाम छे एक नाम छे विष्णु पदी भगवान ना विष्णु ना पद एकले चरण एमाथी प्रगट थवाने कारणे एनु नाम छे विष्णु पदी बिजियन नाम छे जटा संकरी संकर भगवाने जटा उपर धारण करी होवाने कारणे इनु नाम पेड़ूसु जटा संकरी एक नाम छे जान्वी जान्वी एतला माटे नाम छे जहन्णु नाम ना रुसी हता आ रुसी गंगा ने पी गया गंगा अभिमानमा आती एकले एनु अभिमान तालवा माटे आने पची-पाची प्रगट करी एतला माटे एनु नाम पेड़ू जान्वी चोथु नाम छेनू बागी रथी बागी रथी जान्नवी, जटासंकरी, विष्णुपदी औने गंगा गंगानो पन अर्थ थाई कल्यानने आपनारी मंगल करनारी, संस्कुरुत सब्द छे आपड़ा सास्त्रो प्रमाने कथा येवी छे के बली महराज यग्न करता हता असूरोना राजा हता बली भगवानना भक्त हता असूर होवा चता भगवानना भक्त हता अने भगवाननी भक्तिना प्रता पे त्रणे लोक मायनू राज्य स्थापित थाई चुक्यो हता येले देवो दुखी हता के अमारो भग असूरो एच्छिन विली दो ये बली महराज येमना गुरु हता सुक्राचारिय गुरुनी आजना प्रमाणे यगन करता हता यगनना अन्ते दान आपवा माटे बेठा येमां त्रण एक नाना यवा बटूक एक नाना यवा वामन वामन ये बटूक वामनो पूरुस भगवान पोते ए रूपमा प्रगट थे ने आएवा छे देवने सुखी करवा माटे देवने पोतानों भागा आपवा माटे वामन सामे आवे छे एकदम नानो यहुँ शरीर छे अती तेज छे भगवान ज्यारे बालकनो रूप ले बालक आम पन तमे जुओतु सुंदर लागे गम्मे ते वो बालक होई गम्मे ते बालक तमें जोयो ने इस सुन्दरद लागे सहज सुन्दर ये बालकुमा छे इनु कारण इनु अंतर निर्मवल छे मानस गम्येटलू मेकप करे ना थी न थी सोत्तो वेकप थाई ने थोड़ू मेकप नहीं सुन थोजो ये वेकप थोजो ये अंदर थी जागवू जो ये बार थी पावडर लगे अपन अंदर थी कालो मेस्त जेवो जोय तोसु थाई आप बहु समझवाजवी कोस्मेटिक सर्जरी जे जो उमारो मोक्स खुस तो ये बालक नी वात वेतले आ कोस्मेटिक सर्जरी चेक प्रकार ने मानस ना रदई ने एक तो बालक अनि यमा भगवान पोते अनि अती सलूनू अती मनोहर इबटुक नू स्वरूप जोय सुक्राचारिय दानवो बली माहराजबधा प्रभावित थाया बोलो ब्रह्मचारिय सुँ आपो ब्रह्मचारिय कईयो? कि बली बस त्रण डगला पृथ्वी जो sendiri सुक्राचारिय हसी पढ़िया बुद्धी मान मा बुद्धी मान आखह ब्रह्मान ना बे बुद्धी मान तत्वेक ब्रहसपती अने येने वटी जेवा सुक्राचारी बेज बुद्धी साली तत्पो अस्या पड़ मनमा थायू आतलो तेजस्पी ब्राम्मन छे बटूक छे त्रण डगला पृत्वी मागे छे कैक कपट छे विचारविन आगल नवद भूजोये त्रण डगला पृत्वी माँ सुथाई जुपडू बने जुपडू न बने पथारी न थाई कैम आटलू मागे छे कैक आमा छळ छे कपट छे बली ने कयू बली सावधान था दक्षिनान आपतो विचार पेला बली ने थयू यग्णना कुंडू पर बेठोचु प्रतिगना करी छे अति थी देव मानी दक्षिना आपवा बेठोचु कैम मारा थी अनादर थई सके गुरूनी ना होवा छता आथमा जड़ जारीली थी पानीले संकल पसारू पुदेव त्रण डगला प्रतिवयापी आम प्रतिगना करवा जाए तो सुक्राचारिय बद्धी विद्यमा कुशल हता अने ए समये पेला असुरोना गुरू सुक्राचारिय जे देव्यानी ना पिता हता जे देव्यानी अजज़ारो लाखो वर्ष पछी आपड़ा सत्संग मा जनमी अने एनू जनाम चापरी गामना जानबाई चापरी गामना जे जानबाई छे इसुक्राचारिना पुत्री देव्यानी एज आपड़ा सत्संगनी घणीबदी कथाओ ओए छे प्रसिद ये सुक्राचारिय अलस्यानु एक नानयवा जन्तुनु रूप लए अने जण जारीनी अंदर जता रहिया येनु काणू हो ये काणू पूरी आडो आड़ा बेशी गया पाणी बार निकले तो संकल पकर से ने ये पाणी आम आड़ू करू पन निकलू नहीं आम पेलो हलावे बली राजा भगवान ने खबर पड़ी का आड़ो आवे छे धर्मना काम्मा आड़ो आवे येने बाडो करू चुए अने भगवान वामन तो भगवान हता नी तो वामन थोड़ा हता शरीर टुको हतु बुद्धी ते नी बहु पोचे वे अती एक सेकन मा सलीली जी उभार उभार राजन एम पानिवीनिक शिद्धी जवादी दी शुकराचा ने एक आँख फोड़ी नाकिन सुकराचार शटाक देन बार निकले या बिजी फोड़ी नाक से एक आँख सुक्राचारी नी गई ते गई अजी सुधी मा आवी बेजना स्वर्गनिंद्र एक आँख थी बाड़ा जे एक देवोना गुरु सुक्राचारी अने बिजा इंद्रना दिकरा जयंत जेने सिताव पर नजर बगाड़ी एकल एक आँख थी काणो तुक्मा जे एकला माटे भग पोताना गुरु ना पाड़े छे तो पन सत्यने वलगिन रहे छे कुँ यगनना कुंडु पर बेठो छु कदाच कपट करशे तो भले करशे आपड़ा गुरुजी बहु सरसेक वाद करे मन्या वाद एकली सरस्गमे दादा गुरुजी नी वाद छे दादा गुरुजी गुरुजी ने के ता गुरुजी अमने संतो ने के के साधू कदाच छेत्राई खरो पन छेत्रे तो नहीं हचा के वी सरस्वाद छे कदाच छेत्राई खरो पन छेत्रे तो कोईने उल्लू बोलो होई कोईक बनावी जाई छेत्राई खरो पन छेत्रे नहीं ए साचो साधू छे इना पेटमा दगो न होई कपट न होई प्रपंच न होई जाळ न होई क्यार भूल करी बेशे पन बिजाने भूल न करे बिजा पासे भूल न करावे साधूना स्वभाव छेने गुरू ना पाड़े छे छता बली केतला भकतर दईना छे यगना कुंडू पर बेठा छे चेत्वे छे केतारो दुस्मन लागे छे इंद्रनो मित्र लागे छे ध्यान राग जेतू सावधान थाई जा हसे कदा छेत्रे तो भले छेत्रे पहुं यगनना कुंडू पर बेठा छे अत्यारे मारा थी असत्यनों आसरो न थाई अति थीनों अनादर न थाई सास्त्रनी अवगना न थाई एटले बली ये आपेलू दान भगवानने त्रण डगला प्रुथवी आपी 25 थयो वामन माथी विराड थया एक पगलामा आख्खू पाताल और बीजा पगलामा आख्खू स्वर्ग बीजो पगलू उच्चू करियो भगवाने त्यातों केवाई छे क्या आख्खू ब्रह्माननु जे अंड हतू एतले येनु जे पड हतू येनु जे आवरन हतू तो पडिने बाहर निकली गयो ए समय मा स्वर्ग माजे नदी हती बराबर स्वर्गनी नदी स्वर्गनु जे पाणी दीव्य पाणी ये भगवानना चरणने स्पर्श करी अन्या ब्रह्मानमा आएवू ये उपरना लोको मा गयो ए पाणी येनु नाम बढ़्यू कंगा भगवानना चरणने अड्यू सवती प्रथम चरण एणे धोया अन्य बली राजाई जे दान आयपू त्यारती इतिहासमा एक सब्द रूठ बन्यो बली दान कोई मुट्टा मुट्टू सेक्रिस्फाइ सोईतोसू कही आपडे? आमनू बली दान जेुटे बली राजा जेवू येने दान आयपू बली राजाने बे पगला भगवाने लेली दान पछी पूछीू, कवे त्रीजू पक क्या मुखू? बोल बली, तारू बद्धू बे पगला मा लेली दू? स्वर्ग मृत्युलोग पातालोग त्रने त्रनावी गया त्रिजु पगलु ते प्रतिगना त्रन डगलानी करी छे बे डगलानी नहीं तारीवात अधूरी रेसे तोई बली राजा मुंझायाने पाचा वचना मृत्मा महराजे वात करी जेम जेम भगवाने कसोटी करी राजी थया कि अजी मारी पासे में मारी संपत्ति आपी छे सरीर क्या आए पूझे त्रीजु पगलू मारा मस्तकु परमुकी दो भगवान पने भक्त ने वस थई गया किदुने जेने लुटवाय वाता जेने मारवाय वाता जने छेतरवाय वाता पड़ भगवान ने थयो आओ पवित्र मानस्त में जोयो नथी आओ सारो सज्जन मानस्त में जोयो नथी भगवान जना दुस्मन बनीने आवे ए दुस्मन ना भगवान वखान करवा लागे इस वर्गलोक मा रहेली गंगा पची वर्षो पची इक्सवाक उवंसना राजा सगर हता सगर नामना राजा ए सगर नामना राजा ने साइट हज्यार दिकराओ हता आखी पृत्वीनु राज्य अयोध्या नगरी जे छे आपड़े कईये छे ये अयोध्या नगरी त्यारे आखा भारत वर्ष नी राजधानी हती अयोध्या नगरीने वसावन आरा राजा एक्सवाक उणसी राजाओ हता अयोध्या नगरीनु वरणन आपड़ा जुना शास्त्रों मा वाचो सामबलो जानो ए समय ना वर्षो पेला ना अवेला विदेशी चिन्त कोई योध्यानुजे वर्णन विदेशना पुस्तकों मा लख्यू छे तमे वाचो कलुपना तीत नगरी हती है अत्यारे समय येवो नथी अत्यारे जुदित दसा छे नी इक स्वाकू वंस ना राजा सगर महराज आखी पुरुथवी ना राजा हाता पड़ मानस नी इच्छाओ तमन नाओ की दुनिया हर कोई इंसा बनाता है लेकि पाता है वोही जो तकदीर लाता है पुरुथवी नु राज्य मेलू वायने स्वार्ग मा इंद्र थवा नी इच्छा थाई येने साइम्भलू वाच्यू जायनू के सो अस्व मेध यगन करे येटले छते देहे आने आ मनुस्यना सरीर मा इंद्र बनी सके इंद्र ने अड़्धू इंद्रासन खाली करवो पड़े तो सगर महरत्तवल गया राजा आता भीजू कोई करवानों हतो नहीं येने येने तो कोई दूस्मन नहीं नहीं नु नुवानू यगन पूरा के रा के रा कितला अवे उप्पर नो इंद्र डगमग थवा मेड़ो येने थियू का आ उप्पर आवसे तमे सुकरसू अमे क्या जसू बद्धि आम मत छे एक मिले दस बीशकू चहिए बीश मिले सत सहस्त्र चहिए नर इचे चे नरेंद्र थावा नरेंद्र एटले कोण नरेंद्र एटले नर इंद्र एटले राजा एटले इंद्र स्वर्गनो इंद्र याकी पुर्थ्विनो राज़ा के वाई एटले इंद्र थवा माटेनी इच्छा थाई बैनु नवानु यगना पुरा थया सोमो अस्वबेद यगना चालू करी दिदो इंद्र थर थर कापपा लाग्यो देवो ने गंधर्वो ने आदेश करियो छे गम्मेत यम कुतु हल करीने चल करीने आना गोडा ने अस्वमेद नो गोडो आकी पुरुत्विव पर फरी लापता बना वीदो इपाच्वावे तो अस्वमेद यगना पुरु थाए तो ये पछी मारू इंद्रासन लई सके आशोमो इंद्रासन पुरु न थवो जुए आवी रिते देवो ना राजा इंद्र ये देवो ने गंधर्वो ने आदेश करियो देवो ताव पृत्वि बदा रूपलेन क्या घोड़ो परे तरत पकड़ी पैड़ों इना रडार तो पावरफुल जोई अमेरिकाना सेटेलाइट जेवा गमेतियां पहुची जाई CIE कई संस्ताई नहीं CIE ने अमेरिकाना CIE जेवा घोड़ो सोधी पैड़ों लई तो लिदो पन मुकूओ क्या उपर फोन केरो इंदर महराणने के लई आविये तो कि ना आतो बुब बलियो राजा इंदर उपर आउस इनक्वाईरी करवा माटे येवी जिग्याई मुकी दो के ने मलेद नहीं और मले तो इमानस मरी जाई येवी जिग्याई क्या मुको मले नहीं अने मले तो पाछो इजीवो न जोईए येनो यगन अधूरोरेवो जोईए एटले बद्धा देवए भेगा थे प्लानिंग करू कोई साधूना आशरम मा मुकी दो साधू तो आवे जबधी कथा स्वर्ग नी कथा हांबलो पृत्वी लोक नी कथा हांबलो क्या पाताल लोक नी कथा हांबलो साधू तो आवे आवे ने आसिद भगत येवू प्लानिंग करू इंद्र ये कहिऊ कोई सिद्ध साधू होई ने एना आशरम मा मुकी दो केम इतला माटेक त्या जसे नालोको बबाल करसे धमाल करसे ये नेम थेया साधू ही लिदो ले साधूने क्रोध थासे न साधूनो क्रोध तो खलास करे नाखे बधाने गम्मेव मोटो राजा चंद्र इंद्र गम्मेव बुद्धी साली होई तो पन पूरू साधूनो साप थाए ये नो क्रोध था यू करो कपील मुनी सिद्ध संद्ध पृत्वी पर तपस्चरिया करता हाता कलकत्तानी पासे आजे पन जग्या छे येम ना आश्रम मा आ गोडाने चुपावी दिदो येम ना आश्रम मा चुपायो देवो तो अद्रस्य थे गया सगर राजाने खबर पड़ी घोडो लापता आखी पृत्वी खोडावी नमली साइट हज्जार दिकरा आता है ना केटला या बदू माप करजो कोई नहम जाए तो आखी पृत्वी साइट हज्जार चुकराव ने कोई पृत्वी आखी सोधी काडो गम्मे त्याथी घोडाने लाओ साइट हज्जार दिकरा मंडिया ते पृत्वी ने खोडी नाखी बोलो सगर राजाना दिकराव ये खाडो कर्यो ये खाडामा पारी पाणी भरानू येनू नाम पड़ू सागर अलपेस भगत विचार दागा स्वामी बधी आँ सास्त्रों नी वात होचे बधी आखी पृत्वी खोदी नाखी उंडी उंडी के पृत्वी ना निचे पेटाल मा जो घोडो गयो त्याथी में बार काडिये स्वर्ग सुधी इनक्वाईरी करिली दी पन क्याई नमलो एम फर्ता फर्ता पेला साइट जार निकलता था अने खबर पड़ी याँ गुप्त वास में एक साधु तप करे बोव मोटो आश्रम छे कपिल मुनी बोव सिद्ध हता आश्रम मा गया खबर पड़ी आश्रम निया खुणामा गोडो बांदेलो जोयो कपिल मुनी तो आख बंद करे द्यान करता आता धूर नाखी पत्रा नाख्या गालो दिधी अपमान करू धोंगी छे तुतारो छे अमारो यगननो गोडो चोरीन आश्रम मा बांदी दिधो अने आख बंद करें ध्यान करवा बेशी जाएचे अम बेफाम बोलवा लाग्या उद्धत बनी अभिमानी थी विचार्या विना साधूनो अपमान करू द्रोह करू कपिल जी जाग्या आख खोली आवा उद्धत मानसों ने सामे जोया एने थी आलोको जीवा लाहक नथी लागता कोण चे पची विचारी शू केमा आवा चे पची पण आवा मानसों प्रुथवी पर ना जोये आख माती तेज प्रगट करू साइटे साइट हजार त्यान त्यां बढ़ी मेरा अवे घोडो तो आएवो ने पण पची चोकराई न आएवा एटले बाप वदार मुझा न अन येने समाचार मेलाग साइट हजार गया आरी ते कपिल मुनी नो द्रोह केरो ते बापाने येटे कएवो इंद्र पदै रयू यगने अधुर रयू बापाय उपड़ी गया सगर राजा गया सगर ना साइट हजार दिकराव गया पण एना दिकराने त्यां दिकरो नानो जनमेलो येनू नम अन्सुमान रूसी मुनियोई भेगा थे येने गादी उपर बेशायरो अन्सुमान राजा थया पण संसकारी हता साधु संतुनो योगतो नान पण थी येने विचार केरो मारा बापुजी अतला बदा मारा काका साहीट अजार जेतला डादा बदा मरी गया अकाले मेरा साधुना द्रोहती मेरा येनु कल्यान तो करवुद जोये मारे अने पुत्र येनेज केवाई पुम नामना नरक्थी पिताने बचावे एतला माटे पुत्र श्राध्ध करे एतला माटे पुत्र पितानी पाचल कोई पुण्य कर्म करे एतला माटे दरेक पुत्रनी जवाबदारी छे त्रण प्रका पिता नी पाचाल, पिता नी पुन्य स्मृती मा दरोज सत कर्म करवो जोए अथो और अथो इनी तीथी आवे त्यारे सत कर्म करवो जोए भगवान्नो आजिवन थाल पिताजी नी स्मृतिमा पिताजी 5.अपरिले धाम्मा गया बस तो श्वमिदर वर्षे 4.अपरिले बापुजी नी याद करी थाल दरौज एक बापुजी नी स्मृतिमा पुन्य कर्म थाई आजनी परंपरा नथी वर्सोथी चालती परंपराजी एकास राध दरोज करवानू पितानी स्मृतिमा स्रद्धा पुर्वक करमा अथवा एनी तिथी उपर करवानू अथवा वरसमा एकवार करवानू आटलू नथी करते पुत्रद नथी अन्सुमान नामना पवित्र बुद्धिमान राजाने पुतानी पितानी भूलन देखानी एने जे करूते सकरी नाखियू पण हवे एनुँ सारू केम करू एनुँ कल्यान केम करू संतो ने पूछिऊ केमारा पिताओ पिता काका परदादा अकाले बधा मर्या एनुँ कल्यान केविरिते थाई संतो एक यू एनुँ एकज मार्ग छे गंगा नामनी पवित्र नदी गंगा पापम पापने दोनारी छे ए नदी जो मली जाई एमास्थी विसरजन करो तो बधान कल्यान थाई गंगा क्या छे इतो स्वर्ण माँ छे स्वर्ण माथी लावी के विरिते आखी जिन्गी तप कई रों तप करता करता एने उसरीर पूरु छेLL तो पन गंगा प्रसंत न थाई एना दिकरा भगीरत आणे पन जनम्ती तप चालो कहे रों के मारा पितानों जे पिताना अधुरा संकल्पने पूरा करे ये ले तम्हें बधा भौतिक अर्थमा ना ले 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 ता पजी के बापुजी ने पंदर फ्यक्तरी करवी थी ये मां त्रणत थाई चे बार बाकी जेहूं पूरी करीश कर जो बापा तेवड होई तो वांदो ने भौतिक दुनिया तो आमत चाले छे सक्ति हो एकलू करवू जो ये भगीरत नामना राजाय तपस्चरिया चालू करी इनी तपस्चरिया थी गंगाजी प्रसन थया बोल सुहित चाचे पृत्वी परपधारो अमारा पित्रियों न उद्धार करो गंगा ये कईव एक सरत सुह मारो प्रवातने खबर छे ये वो प्रवात याकी प्रुत्वी फाटी जसे हूं पडिस्तो स्वर्गमा थी मने जिल्से कौन बोव अगरो सवाल थे यो फरिवार भगीरत थे संतो ने पूछिव संतो ये कईव एक उपाई छे सुह ये वा समर्थ भीजा कोई न थी सीव छे संकर ये कैला सुपर प्रुत्वी उपर रहे छे ले कैला सुपर ये जिली ले तो प्रुत्वी ने भार न लागे औने पची प्रुत्वी उपर धिरेरे न आवी जाई सीव जी ने वात करी सीव जी उपर तप करी सीव जी प्रसन थया सारू भोडा आता उन जिल्लेस गंगाने माथे पन गंगाने अभिमान थयू केले अतला मोटा मारा प्रवाहने आज सीव सु जिल्वानों सीव जी उभारया मारी माथे पड भोडा आता अभिमान थी गंगा पड़ी पन सीव जी नी ताकात नीने खबर ने सीव जी आखी गंगाने जटामा गुच्वी नागी वर्षो गया तो जटामारी पानिन टिपुई निकलू ने उपरती प्रवाह पड़े पन नीचे ना निकले तेलो भगीर थेरान थेक बाब जी आखुँ जगडोची तमार भेनो अगर गंगा जी ने चुटा करो एले सीव जी पची चुटा केरा जटामा थी त्यारे गंगाजी ने रस्तो मेलो एटले जटा संकरी नाम पड़ू रस्तो मेला पची गंगाजी प्रवाहमा आगल वध्या पन येवो प्रवा येवो प्रवा पत्थरों ने फाड़ी नाखे परवतों ने चिरी नाखे गंगानो धस्मस्तो प्रवातो जोयोत छे तमे गउमुखनो एवो प्रवा हिमालेईना परवतो ने फाड़ी नागे इअभिमानमा गंगा आगल वद्ती ती छेक कपिल रुषीन आश्रम सुधी जवानो अतु शर्त प्रमाने यमा केटला साधु संतो ना आश्रमो अन मंदिरो तोड़ी नाख्यो जण्नु रुषी बेठात येने पाचो ते आतली बदी उद्धत नदी और ये मिने तो आचमन करू ओम नमस सिवाय केन आचमन करने आख्ये गंगान पी गया पेटमा उतार देदे भगीरत पाचा इंक्वायरी करी क्या गंगा अगल आवी क्यम नहीं पाची खबर पड़ी जण्नु रुषी पासे त्याजन प्रार्जना करी ये मुनी वर्य अमारे आतली आतली पेठीनु तप छे पित्रियोना कल्यान माटे आप प्रसन थाओ गंगाने मुक्त करो ये नाची तो अनेक जिवनु कल्यान छे येनी भूलने माप करो जण्नु रुषी ए कान द्वारा कोई के साथल द्वारा सास्त्रमा लख्यों ये प्रगट करी ये पाची नदी प्रगट थाई पाची वहवा लागी अने वहता वहता पची ये नदी कलकत्ता समुद्र सुधी पोची कपिल मुनी नो आश्रम तिया आवे छे रस्तामा साथे आम hmए पंशंतो गया छे अरीजवे अमणात्या जहेनी आवे येवा असितबगत एकवार संतो शाथे यात्रमा आवो ये वी आ बदी यात्रा वो छये प्रिविया बदी यात्रावो छे। करी होई आ सास्त्रों वाच्या होई अने पची यात्रा करी होई हिमालेनी चारधामनी तो आपने एक वारतों करवा जेवी छे छे ने। आपने गुरुजीने प्रार्थना करी या अमेरिका वाड़ा बदा भक्तो तयार थता होई तेक वार गुरुजीने प्रार्थना करी ये गोठोवी है। अने लोकमा गंगा तरीके उलखाई। आ गंगा नदी बवु राजी थै ये तला माटे के भगवान स्रीहरी पधारिया महराजे मारामा स्नान करिय। ये हरे मने आपना चरणों मा निरंतर वास आप जो प्रार्थना करी। हुँ आपना चरण कमलती उपजी छू मने सिव जी ये पोताने मस्तके राखी छे। ते पचितो भगीरत राजा मने भगीरती ना रूप मा लईयाविया आम धिरे धिरे गणा युगो विती गया गंगाये कैय। आपना चरणों मा मने स्थान आएपू। आपे साथे साथे बद्धी वात जो मा आवी। तमें जो यू। शीव जी ये पोताने मस्तके राखी छे। आईवात भगीरत राजा मने भगीरती ना रूप मा लईयाविया वात आवी। गणा युगो विती गया हे धर्म पुत्र आप सांबलो मेरूना सिखर उपर हुँ आवी अने आपनी इच्छा थी मेरू परवतनी चोतरप मारी धारावो चाली। आपे भामन उतार लिधो पची बलीनो उद्धार करवा तेनी पासे गया ते समय मने आपे प्रगट करी। आमना जेवात सांबली विष्णूपदी गंगानी बद्धी वात अमावी गए टुकमा गंगाजी भगवानने प्रार्तना करेचे प्रगट थाईने। ते आपना चरणोनी सेवा करवानी मारा मनमा खूब अभिलासा जे। आप तो देवना पन देव छो। मने आपना चरणोनी समीपे राखो। आम बे हात जोडिने गंगा एक गणीज प्रार्तना करी। विविद प्रकारनो पुजापो लाविया, फुलो अने फळो नोतो कोई पार नहतो। गंगानारदेमा अती उमंग भर्यो हतो। श्रीहरीना अंगो उपर केसर चंदननी अर्चा करी। सुंदर फुलोनु सिहासन लाविने तेना उपर श्रीहरीने पदराविया, अनेक प्रकारना फुलोना अभूशन लाविने सरस्रीते पहराविया, धूप अने दिप प्रक्टाविने प्रसन्न मन्थी आर्ती करी। 22 चोपाई पुरिथाई छे। अगलनी कथा आउती काले, गंगाजी भगवान श्रीहरीनी आरिते पुजा करी, आनु एक चित्र गंगा ना किनारे रुशी केसमा स्वामी ने असरम छे, त्यां हरिवल्लब स्वामी रहे छे, इस्वामी बहु सुंदर एक चित्र बने वुचे, गुरुजी ने चित्र गंगाजी आर्ती उतारेच, एकली सुंदर आर्ती, एकली सुंदर गंगाजी नी आस्तुती, एक था आपड़े आउती काले सांबली सु, बोलो घनस्याम महराजनी जै